Hello traders, welcome to Trendline Stocks. A very happy new year to all of you. और यहां से मैं शुरुआत कर रहा हूं नए साल की Trend Line Stocks के ऊपर एक बड़ी खबर के साथ में। जैसे कि देखिए, आप लोगों ने ऑलरेडी न्यूज चैनल्स पर यह चीज देख ही ली होगी कि ऑक्सफोर्ड और एस्ट्राजेनेका के द्वारा बनाई गई कोविड वैक्सीन को पहली मंजूरी भारत में मिलने जा रही है और अब जाकर यहां पर आपको आते हुए दिखाई देंगे प्रैक्टिकल फिजिकल ट्रायल्स लोगों के ऊपर कल से, यानी कि सैटरडे के दिन से। बहुत बड़ी उम्मीद थी देखिए कि 1 जनवरी 2021 को यह अनाउंस किया जाएगा और आज ही एक बैठक के अंदर, एक मीटिंग के अंदर इस चीज को हरी झंडी दे दी गई है। और एस्ट्राजेनेका क्योंकि पहली ऐसी कंपनी बनी है जो हिंदुस्तान पर अपनी वैक्सीन के ट्रायल्स को शुरू करेगी, इसलिए उम्मीद लगाई जा रही है स्टॉक मार्केट के अंदर भी एस्ट्राजेनेका के अंदर एक बिग ब्लो आउट आपको आता हुआ दिखाई दे सकता है नेक्स्ट वीक के ट्रेडिंग सेशंस के अंदर। और एस्ट्राजेनेका की देखिए वैक्सीन जो इंडिया में बनाता है वो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जिन्होंने यहां पर लगभग 5 करोड़ डोजेस तैयार की हैं। उसकी पहली डोज कल से ट्रांसपोर्ट होनी शुरू हो जाएंगी और कल कुछ स्टेट्स के अंदर डायरेक्टली वहां पर उसका यूज किया जाएगा और उसके बाद मॉनिटर भी किया जाएगा उन लोगों के ऊपर जिनको कल पहला शॉट ऑफ that dose मिलने जा रहा है। आपको एक पूरी डिटेल्ड न्यूज दिखा रहा हूं, उसके बाद में हम लोग कोशिश करेंगे एस्ट्राजेनेका के चार्ट के ऊपर देखने के कि किस प्राइस स्ट्रक्चर के साथ इस वक्त वो यहां पर खड़ा हुआ है और आने वाले टाइम पर कितना कुछ यहां पर पॉसिबिलिटी दिखाई देती है, या फिर आप कह दीजिए क्या कुछ टारगेट्स यहां पर मंडे के लिए हो सकते हैं अगर वॉल्यूम्स मिलते हैं इस स्टॉक को एक बहुत ही धमाकेदार ओपनिंग के साथ, यानी कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के दिन। तो देखिए एक आर्टिकल आपको दिखा रहा हूं यहां पर टाइम्स ऑफ इंडिया का, जिसके अंदर दिया गया Oxford Covid vaccine becomes first to get emergency use approval in India. यहां पर यह बात कही जा रही है कि देखिए India has marked the new year's day by giving its first ever approval to a corona virus vaccine. A government appointed panel on Friday cleared the decks for emergency use of the vaccine developed by AstraZeneca and Oxford University. The final note will now come from the Drug Controller General of India DCGI की तरफ से यहां पर अभी फाइनल इसके ऊपर मोहर लगनी बची हुई है। आपको मैं बताना चाहूंगा कि देखिए आज एक प्रेजेंटेशन दी गई है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा, जिसके अंदर अपनी वैक्सीन को लेके उन्होंने पूरे खुलासे किए हैं किस तरीके से वो काम करेगी और किस तरीके से उसका यूज किया जाना है, जो कि देखिए यहां पर काफी हद तक सेटिस्फैक्टरी दिखाई दी है। इसीलिए जो आज बेसिकली एक्सपर्ट पैनल था उन्होंने इसको एक ग्रीन सिग्नल दे दिया है इमरजेंसी यूज करने के लिए। उसके बाद देखिए आगे आपको दिखाता हूं क्या कुछ इसके अंदर लिखा हुआ है। India has now become the third country after UK and Argentina to give the go ahead to the vaccine. Oxford and AstraZeneca की इस वैक्सीन को यूज करने वाला हिंदुस्तान तीसरा सबसे बड़ा कंट्री बन गई है। और देखिए ये जो डिसीजन एक बहुत बड़ा डिसीजन होने वाला है, क्योंकि यूनाइटेड स्टेट्स के बाद में हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा कोविड नाइनटीन इन्फेक्शन फैला था, इसीलिए पूरी दुनिया के अंदर बहुत बड़ी एक नजर बनाए हुए रखे हुए हैं कि हिंदुस्तान कौन सी मेडिसिन को पहले रिकमेंड करता है, और ये आने वाले टाइम में पूरी दुनिया के लिए एक नए रास्ते खोलता हुआ दिखाई दे जाएगा इस वैक्सीन को लेके। और आपको थोड़ा सा डिटेल में दिखाता हूं, the Serum Institute of India, the local manufacturer of the vaccine, has already stockpiled nearly 50 million doses and a majority of them will be used in India. लगभग 5 करोड़ डोजेस तैयार कर ली गई हैं और उसका मेजोरिटी पार्ट जो है इंडिया के अंदर यूज किया जाना है। One of the source said that the shots could start to be transported from cold storage to Indian states as early as Saturday. कल सैटरडे के दिन बहुत जल्दी इसका ट्रांसपोर्टेशन शुरू हो जाएगा। जैसे कि आपको पता है, देखिए फाइजर एक पहली कंपनी थी दुनिया की जिसने यहां पर अपनी वैक्सीन को लॉन्च किया मार्केट के अंदर और यूएस ने सबसे पहले उसको अप्रूवल दिया था। लेकिन उसके साथ एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी कि वो माइनस सेवेंटी डिग्री सेल्सियस पर आ, स्टोर की जानी चाहिए और इतने ज़्यादा कम टेम्परेचर पर अभी हिंदुस्तान के अंदर कोई भी कोल्ड चेन नहीं है। उसको बहुत शॉर्ट नोटिस पे बनाना बहुत मुश्किल काम था। और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है कि देखिए हमारी पॉपुलेशन जो है वो बहुत ज़्यादा है और इतनी बड़ी पॉपुलेशन को इतनी सारी वैक्सीन्स दी जानी है जिसके लिए वो काम काफ़ी ज़्यादा मुश्किल दिखाई दे रहा था। इसीलिए अभी तक फाइजर की वैक्सीन को इमरजेंसी अप्रूवल्स नहीं मिले हैं, जबकि इस वैक्सीन को मात्र 2 से 8 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर स्टोर आप कर सकते हैं, जो कि एक नॉर्मल टेम्परेचर इंडिया के अंदर बहुत ईजिली मेंटेन किया जा सकता है। यहाँ पे जो इक्विपमेंट्स एंड डिवाइसेस अवेलेबल हैं, इसलिए ये एक ऐसी वैक्सीन है जो सबसे ज्यादा कारगर साबित होने की तरफ दिखाई दे रही है हिंदुस्तान को लेके। तो देखिए ये वो न्यूज है जिसके बेसिस पर यहां पर एस्ट्राजेनेका बहुत बड़े ब्लो आउट की तरफ बढ़ता हुआ नजर आ सकता है आपको। अब मैं देखिए आपको दिखा रहा हूं आज के ट्रेडिंग सेशन के अंदर कैसा कुछ कामकाज हुआ है एस्ट्राजेनेका में और क्या कुछ पॉसिबिलिटीज आपको आती हुई नजर आ सकती हैं। तो देखिए ये है एस्ट्राजेनेका फार्मा लिमिटेड के एनएसई स्टैट्स और यहां पर अगर आप देखेंगे, आ, मैं बात कर रहा हूं 1 जनवरी 2021 यानी कि आज की चार हजार छह सौ बत्तीस रुपए पर लास्ट ट्रेडिंग प्राइस आपको आता हुआ दिखाई देगा। लगभग 0.28% की तेजी यहां पर दिखाई दे रही है। चार हजार नौ सौ सत्तर रुपए का है इसका देखिए 52 वीक हाई जो 8 सितंबर को इसने लगाया था और अठारह सौ पिचासी रुपए का इसका 52 वीक लो जो 23 मार्च 2020 को इसने लगाया था। सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस यहां पर देखेंगे एक लाख तैंतीस हजार से ज्यादा शेयरों के अंदर क्वांटिटी ट्रेड हुई है, जबकि तिरपन हज़ार से ज़्यादा शेयरों के अंदर डिलीवरी उठाई गई है एंड अप्रॉक्सीमेटली 40 परसेंट यहाँ पर परसेंटेज ऑफ डिलीवरी भी आती हुई दिखाई देगी। यानी कि बहुत बड़ी उम्मीदों के साथ में लोगों ने यहाँ पर 40 परसेंट की डिलीवरी उठाई है। वो लोग तो काफ़ी ज़्यादा खुश होंगे क्योंकि इस न्यूज़ के बाद में देखिए एक उम्मीद ज़रूर बन गई है कि यहाँ पर एस्ट्राजेनेका के स्टॉक प्राइस के अंदर काफ़ी बड़ी मूव आपको आती हुई दिखाई दे सकती है। अब बात करते हैं देखिए इसके इंट्राडे चार्ट्स के ऊपर क्या कुछ हमें यहाँ पर नजर आ रहा है एस्ट्राजेनेका में। तो अगर आप देखेंगे कि देखिए इसने आज भी जो एक बेयरिश कैंडल की फॉर्मेशन यहाँ पर आपको आते हुए दिखाई देगी, ये है चार हज़ार छह सौ बत्तीस रुपए के ऊपर। ये एक बेसिकली वो पॉइंट है जिसके ऊपर यहां से एक नई जोन इसका शुरुआत होनी है, एक नए जोन की शुरुआत होनी है। और देखिए अगर ये स्टॉक इन लेवल्स को क्रॉस कर देता है, यहां पर एक हर्डल जो है, एक रेजिस्टेंस जो है ऑलरेडी प्री डेवलप्ड हर्डल है, इसको क्रॉस करके एक बड़े मूव के साथ में ऊपर की तरफ जाएगा ऐसी उम्मीद है, और वॉल्यूम्स भी ज्यादा रहेंगे। तो आप ये मान के चलिए फिर यहां पर ये लेवल बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करते हुए नजर आएंगे। एंड इनफैक्ट अब वो एक नए जोन में ट्रैवल करेगा तो यहां से आपको बहुत बड़े उसके टारगेट्स होते हुए दिखाई दे सकते हैं। मैं नहीं कह रहा हूं कि देखिए मार्केट खुलते ही आपको इस चीज को खरीद लेना है, इस स्टॉक को खरीद लेना है और अंधाधुंध इसके अंदर आपको पोजीशंस बना लेनी है, क्योंकि बहुत हैवी टिकट साइज है। लेकिन जो न्यूज है और जो सेंटीमेंट्स है मार्केट के वो बहुत ज्यादा इसके ऊपर डिपेंड करेंगे कि यहां पर देखिए एस्ट्राजेनेका को अप्रूवल मिला है और इसकी तरफ लोग भागते हुए नजर आएंगे, खासकर ट्रेडर्स। तो आपको थोड़ा संभल के ट्रेड लेना होगा। बीस परसेंट का इसके ऊपर सर्किट होता है और अगर ये न्यूज वाकई में इतना बड़ा रिएक्शन देती है मार्केट में तो मैं समझता हूं इसके अंदर सर्किट भी लगने के चांसेस बन सकते हैं। तो देखिए इसलिए आपको थोड़ा सा संभल के ट्रेड लेना है। बहुत एक्साइटेड मोड पर ये दिखाई देगा मंडे के ट्रेडिंग सेशन के दिन। और यहां पर आरएसआई की अगर मैं पोजीशन बताऊं तो 63 पॉइंट्स के ऊपर यहां पर इस वक्त फ्लोट होता हुआ नजर आ रहा है इंट्राडे चार्ट्स पर। मुझे ऐसा पूरा यकीन है कि ये यहां से क्रॉस होकर अपने ओवरबॉट जोन की तरफ एंटर जरूर लेगा आने वाले फ्यू ट्रेडिंग सेशंस के अंदर। टारगेट की अगर मैं बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद देखिए आपको आने वाले टाइम में यहां पर 4800 के टारगेट बहुत इजीली आते हुए दिखाई दे जाएंगे। और देखिए अगर ये 4800 रुपीस के लेवल को भी क्रॉस करता हुआ दिखाई दिया तो फिर डेफिनेटली यहां पर पांच हजार रुपए तक की भी पोजीशंस आपको आती हुई दिखाई दे सकती हैं। तो देखिए ये चीज डिपेंड करेंगी कि मंडे के ट्रेडिंग सेशन के दिन किस तरीके से मार्केट यहां पर एस्ट्राजेनेका के स्टॉक प्राइस के ऊपर अपनी पोजीशंस बनाता है और यहां पर कितना बड़ा मूव आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो कोई भी पोजीशन लें, स्टॉप लॉस लगा के ही लें। मार्केट के अंदर अनसर्टेनिटी हमेशा बनी रहती है और इनफैक्ट अभी जो टाइम्स है वो बहुत ही ज्यादा अनसर्टेन टाइम्स है। बिना स्टॉप लॉस के कोई भी ट्रेड ना लें, ऐसा मेरा सजेशन आपको रहने वाला है आने वाले ट्रेडिंग सेशंस के अंदर। तो ये न्यूज थी देखिए एक कोविड वैक्सीन के ऊपर जो बिग न्यूज आई है और इसका इंपैक्ट क्या कुछ हो सकता है उसके ऊपर। मैं मिलूंगा फिर आपसे एक नए वीडियो में नए स्टॉक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, thank you, जय हिंद।